Hello students, I am SanjeevAgnihotri and welcome to my YouTube channel Success Plus, and today I am going to teach you BA Part 1 Short Stories Chapter number 7 The Luncheon, written by W S Maugham. Dear students, video start करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लें सबसे पहले, और पास में बने हुए बेल के आइकन को ही प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो समय से मिलते रहें और आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन एग्जाम्स के लिए करते रहें। राइट? तो without wasting any time let us start the summary of this chapter. Dear students, आप लोगों को बता दूं कि लंचन जो है, द लंचन, लंचन का मीन्स होता है लंच, यानी कि जो दोपहर का खाना होता है उसको हम कहते हैं लंच। यानी कि यहाँ पर लंचन चैप्टर का नाम है तो लंच से है। और देखा जाए तो इस कहानी जो है, इस कहानी में, अ, एक खोखला घमंड दिखाया गया है, केवल, अ, खाली दिखावा दिखाया गया है कि लोग अपना इम्प्रेशन जमाने के लिए किस हद तक अपना नुकसान कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइटर है, जो डब्ल्यू एस मॉम है, वो अपनी लाइफ की एक कहानी बता रहे हैं और कह रहे हैं कि जब वो राइटर स्टार्टिंग में उन्होंने, अ, लिखना शुरू किया तो उन्होंने बहुत सी स्टोरीज़ लिखी, तो उनकी एक बार उन्होंने स्टोरी लिखी तो उसके बारे में उनके साथ क्या घटना घटित हुई वो उन्होंने यहाँ पर डिस्क्राइब की है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। The writer had written a book, लेखक कह रहा है कि मैंने एक किताब लिखी। A certain lady admired it, कि एक महिला थी, उसने क्या किया, उसने मेरी बुक को देखा होगा, पढ़ा होगा, उसे मेरी बुक अच्छी लगी होगी, तो उसने क्या किया, मेरी किताब की एडमायर मीन्स होता है प्रशंसा करना, right. She posted a letter of appreciation to the writer, उसने कहा कि उस महिला ने एक लेटर भी पोस्ट किया मेरे लिए, प्रशंसा वाला पत्र था कि आपकी कहानी बहुत ही बढ़िया थी। The writer wrote a letter of thanks for to her, अब लेखक ने क्या किया, उस महिला के लिए बदले में थैंक्स वाला एक लेटर लिख कर भेज दिया कि ठीक है, आपको मेरी कहानी पसंद आई तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है, आपने अप्रिसिएट किया मुझे तो आपके लिए बहुत बहुत thank you. The lady again gave a note, उस महिला ने दोबारा से एक लेटर छोटा सा लिखा और उस लेटर में उसने क्या लिखा, that she would go somewhere via Paris, कि उसने कहा कि वो कहीं जा रही है, वाया मीन्स होता है होकर के द्वारा, पेरिस, पेरिस तो स्थान का नाम ही है, उसने कहा कि हम पेरिस से होकर के कहीं जाना है हमें और पेरिस से होकर के ही हम निकलेंगे। उस महिला ने ले-, उस लेटर में, सेकेंड लेटर में लिखा। She desire to have lunch with him in the Fayette's restaurant, उस महिला ने इच्छा जाहिर की थी अपनी कि वो लंच करना चाहती है लेखक के साथ फायट्स नाम के रेस्टोरेंट्स में। ठीक है, कि पेरिस में फायट्स नाम का एक रेस्टोरेंट होगा जो बहुत ही महंगा रेस्टोरेंट था, तो उस महिला ने इच्छा जाहिर की कि हम आपके साथ फाइट्स रेस्टोरेंट में जो है लंच करना चाहते हैं। It was a grand restaurant, बहुत ही शानदार, बहुत ही बहुत ही मतलब अच्छा रेस्टोरेंट था। ओनली रॉयल पीपल, केवल राजसी लोग, बहुत ही अमीर लोग, नोबेल्स और सीनेटर्स जो सभासद वगैरह होते थे वही उस होटल में जाते थे। नहीं सबका वहाँ जाना पॉसिबल नहीं था, सब उसके खर्चे को अफोर्ड नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो वहाँ पर अमीर लोग ही उस होटल में जाते थे। On meeting the lady, on meeting means मिलकर के, द लेडी मीन्स महिला से, द राइटर फाउंड, लेखक ने पाया, she was not young and beautiful, कि वह जवान और सुंदर नहीं थी, ठीक है। मीन्स ये हुआ कि जैसे उस लेडी ने उसको, अ, रिप्लाई किया तो राइटर जो है थोड़ा सा अपने रास्ते से भटक गया। उसने सोचा चलो कोई नहीं हो सकता, कोई यंग गर्ल हो, ब्यूटीफुल हो, हम उसके साथ बैठेंगे, लंच करेंगे। तो इस लालच में लेखक ने उससे, अ, जो है कंसेंट कर दिया, ठीक है आप आओ, हम लंच आपके साथ कर लेंगे बैठ के। लेकिन जब वो डायरेक्टली उससे आकर के मिली वो महिला, तो लेखक ने देखा कि अरे ये तो यंग भी नहीं है, ब्यूटीफुल भी नहीं है। शी वाज ऑफ फोर्टी, वो लगभग चालीस के आसपास की उसकी उम्र थी। शी वाज टाकेटिव, और वो बातूनी भी बहुत थी। टाकेटिव मीन्स बातूनी, बहुत ही बकवास करने वाली लेडी थी वो। द लेडी सेड, उस लेडी ने कहा, that she took only one dish at a time. आते आते उसने कह दिया कि मैं तो एक बार में सिर्फ एक ही चीज़ खाती हूँ, बस वन टाइम में एक वन ही डिश मैं यूज़ करती हूँ। मतलब उसने कहा कि म-, लेखक को शायद उसने बहुत थोड़ा सा तसल्ली दिलवा दी, चलो ठीक है एक बार में हम एक ही चीज़ खाएंगे, ज़्यादा आपका हम बिल नहीं बनाएंगे, ठीक है। So she would take only salmon fish, इसलिए वो केवल सामन फिश खाएगी। सामन जो है एक लंबी गुलाबी मछली होती है जो बड़ी स्वादिष्ट होती है, जो नॉन, नॉन वेजिटेरियन है वो हो सकता है जानते हो, फिलहाल आई डोंट नो, लेकिन ऐसा कहा जाता है सामन नाम की जो मछली होती है वो, अ, लंबी होती है, गुलाबी कलर की होती है और बहुत ही टेस्टी लोग उसको बताते हैं, ठीक है। तो उसने कहा कि हम सामन नाम की मछली वाली डिश जो है वो खाएंगे। Okay, while the salmon was being cooked, जब सामन नाम की मछली जो है वो पकाई, पक रही थी, मतलब उसका लंच जो है तैयार हो रहा था, द वेटर आस्क्ड, तब वेटर आया, उसने पूछा what they would like to have during this period, कि जब तक ये आपकी जो सामन फिश जो है वो बन रही है, पक रही है, तो उस बीच में जब तो आप खाली बैठे हो, इस दौरान आप कुछ और खाना चाहेंगे। द लेडी प्रोटेस्टेड, उस महिला ने क्या किया, उस महिला ने प्रोटेस्ट मीन्स होता है विरोध किया, that she took only one thing for luncheon, उसने कहा नहीं मैं तो सिर्फ लंच में एक ही चीज़ खाती हूँ। But she could take caviar dish, लेकिन उसने कहा कि चलो कोई नहीं, अब आकर पूछने आ ही गए हो तो हम, मैं क्या करूँगी, मैं कैवायर डिश ले लूँगी। अब कैवायर क्या होता है, ये होता है कि जो, अ, वही फिश ही, फिश टाइप का ही होता है, ये कह सकते हैं, जो फिश के एग्स होते हैं, ठीक है, अ, फिश के जो अंडे होते हैं ये कह सकते हैं, उनसे बना हुआ स्वादिष्ट भोजन, मतलब वो भी टेस्टफुल ही डिश होती है। तो उसने कहा ठीक है, जब तक सामान जो है वो पकाई जा रही है तब तक मैं क्या कर रही हूँ कि आप पूछने आए हो तो मैं आपका सम्मान कर ले रही हूँ, और कह रहा है कि मैं उसकी जगह पर क्या करती हूँ, तब तक कैवायर डिश आप तैयार करके ले आओ, वो मैं तब तक खा लेती हूँ। अब देखिए, अभी उसने पहले ही कहा था कि मैं लंच में एक ही चीज़ खाती हूँ, अब उसकी डिमांड देखो धीरे धीरे शुरू हो गई है। यानी एक कॉमिक स्टोरी है, बहुत ही मजाकिया कहानी है। कहती तो वो ये है कि मैं एक बार में एक ही चीज़ खाती हूँ, लेकिन खा वो बहुत ढेर सारा जाती है, पेटू होती है वो, इसलिए, ठीक है। This dish was costlier than salmon fish. अब ये जो डिश उसने दोबारा मांगी थी, जो सामन के पकते समय बीच में वो खा रही थी, वो कहीं सामन फिश से भी कॉस्ट, कॉस्टलियर थी, यानी कि वो कहीं ज़्यादा उसकी कॉस्ट कहीं ज़्यादा महंगी थी सामन से भी। But there was no way out for author to escape. लेकिन अब लेखक को बच कर के भागने का कोई रास्ता तो था नहीं, होटल में तो आके वो बैठ ही गए थे, तो जो वो मांगेगी उसको खिलाना तो पड़ेगा ही, अगर नहीं खिलाएगा तो उसकी इंसल्ट होगी फिर। The author ordered him for himself cheap cheap mutton chop. लेखक ने क्या किया कि उसने अपने लिए एक सस्ता सा मटन चॉप उसने जो है ऑर्डर किया, टू विच जिसको लेकर के द लेडी ऑब्जेक्टेड, उस महिला ने विरोध भी किया। She called it a heavy diet. उसने कहा अरे तुम मटन चॉप खाओगे, ये तो बड़ी हैवी डाइट होती है, बहुत भारी डाइट है ये, तुम्हें नहीं खानी चाहिए। और अपने आप दो दो डिश खाने के लिए तैयार बैठी है, उसको मना कर रही है राइटर को कि वो ज़रा सस्ता सा मटन चॉप भी अगर मंगा रहा है तो उससे ले कह रही है कि ये भारी डिश है तो मत खाओ, तुम्हें नुकसान करेगी। ठीक है, आगे देखते हैं। Then came the question of drink. इसके बाद में क्या हुआ, अब बात आई पीने की कि पीना क्या है। The lady assured that she never drinks anything for luncheon except champagne. ठीक है, अब उस लेडी ने कहा, विश्वास दिलाया कि देखो मैं कुछ भी नहीं पीती हूँ लंच के टाइम पर, बजाय किसके, शैम्पेन। ठीक है, तो शैम्पेन तो आप लोग जानते हैं एक वाइन होती है, शराब होती है फ्रांसीसी जो है, यानी कि एक, अ, फ्रांसीसी वाइन कह सकते हैं, और ऐसे मान सकते हैं कि एक, अ, sparkling wine of northern France, यानी कि एक चमकदार जो है वाइन होती है, शराब होती है, अ, नॉर्द, अ, नॉर्थ ईस्ट फ्रांस की होती है वो। तो उसने कहा कि मैं सिर्फ शैम्पेन ही लेती हूँ। ठीक है, अब उसकी तीसरी डिश देखिए, तीसरी उसकी पीने वाली चीज़ शैम्पेन आ गई, ये भी सस्ती नहीं, ये भी कॉस्टली ही है। द ऑथर वाज स्टार्टेड, लेखक एकदम चौंक गया, कह रहे ये तो लगातार डिशेज पे डिशेज ही तैयार करवाती जा रही है और इसने अभी कहा था मैं एक ही चीज़ खाती हूँ।
Even then he ordered half a bottle for her. फिर भी लेखक ने क्या किया, चलो कोई नहीं, उसके लिए आधी बॉटल का उसने ऑर्डर कर दिया। फॉर हिमसेल्फ, और अपने लिए ही demanded only a glass of simple water. लेखक ने कहा चलो सब तो तुम ही खा ले रही हो, तो हमें मेरे लिए सिर्फ पानी ही बचा, मैं तो सिर्फ पानी ही पी लूँ, वही अच्छा है, ठीक है। तो कह रहा है कि उसने अपने लिए सिर्फ एक सिंपल एक ग्लास पानी ही मंगाया। ऑल the while, कुल मिलाकर के, the lady kept on talking on literature. इसी बीच में क्या हुआ कि वो महिला जो थी वो बात करती रही किस पर, लिटरेचर के बारे में, साहित्य को लेकर, क्योंकि राइटर लिखता ही था। तो उसने लिटरेचर के बारे में बात की, उसने पेंटिंग्स के बारे में बात की, उसने म्यूजिक के बारे में भी बात की। Okay, the author kept on wondering, लेखक लगातार यानी कि आश्चर्यचकित रहा, what the bill would come to, कि उसके पास कितना बिल आएगा। यानी लेखक बराबर दिमाग में सोचता रहा कि हमें बिल कितना देना पड़ेगा, तो बहुत कुछ खा रही है। बट जस्ट then, लेकिन ठीक तभी, the lady desired a sweet dish named asparagus. तभी उस महिला ने क्या किया कि एक स्वीट डिश यानी एक मीठी डिश थी, उसका उसने, आ, उसकी इसने इच्छा जाहिर की चलो हम एस्परेगस भी खाना चाहेंगे, जो कि एक, आ, मिठाई जैसी डिश होती है। मतलब हम ये कह सकते हैं एक, आ, पौधा होता है जिसकी शाखाएँ सलाद के रूप में खाने के लिए प्रचलित हैं, ठीक है। तो उस जो पौधे की शाखाएँ होती हैं, मतलब सलाद के रूप में वो खाई जाती है, मीठी डिश होती होगी, वो भी कॉस्टली होती है एस्परेगस भी। तो उसने कहा कि अब हम एस्परेगस लेना चाहेंगे। Okay, the dish was ordered, उस डिश का ऑर्डर किया गया, एंड सर्व्ड, और डिश परोसी भी गई, आ गई dish. The lady took it with great pleasure and satisfaction. उस महिला ने बड़ी बहुत ही आनंद के साथ और बहुत ही संतुष्टि के साथ उस डिश को उसने देखा, सॉरी टुक मीन्स लिया यानी खाया। And author, the author turn pale, लेखक एकदम पीला पड़ चुका था कि अब कितना और खाएगी। मीन्स दो उसने मछली वाली एक मछली की डिश बनवाई, फिर मछली के अंडों से बनी हुई डिश हो गई, तीसरी शैम्पेन हो गई, और चौथी अब वो एस्परेगस पर भी आ गई और कहती यही रही कि मैं एक बार में एक ही चीज़ खाती हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं। The lunch war was over, यानी लंच पूरा हो गया, यानी कुल मिलाकर के उसका पेट भर गया। The author out of courtesy asked her, लेखक ने कर्टसी में होता है शिष्टाचार, यानी शिष्टाचार के रूप में लेखक ने उससे पूछ लिया, if she would take a cup of coffee, कि क्या आपको एक कप कॉफ़ी भी पीनी है। मीन्स इतना खिलाने के बाद भी लेखक ने उससे पूछ लिया, चूँकि शिष्टाचार था कि चलो पूछ लिया कि भाई कॉफ़ी तो नहीं आपको लेनी है लंच के बाद में। The lady said yes and smiled, उसने कह दिया हाँ और थोड़ा सा वो मुस्कुरा दी। मीन्स वो भी समझ रही थी अंदर से कि मैंने इस कहा लेखक से कि मैं एक ही चीज़ खाती हूँ, मैं लगातार खाए ही जा रही हूँ, तो उसको भी हंसी अंदर से आ गई। उसने कहा था ठीक है मैं कॉफ़ी भी ले लूँगी।
सी एडेड, उसने साथ में ये भी बात को जोड़ दिया, just an ice cream and coffee, कि अब मैं कॉफ़ी और आइसक्रीम दोनों लूँगी, कि मतलब कॉफ़ी भी और साथ में ठंडा गर्म दोनों साथ में, आइसक्रीम और कॉफ़ी साथ साथ में लूँगी। तो अब कितनी चीज़ें हो गई, दो मछली, एक शैम्पेन, एक एस्परेगस, फोर हो गई, और कॉफ़ी और कॉफ़ी हो गई फाइव और आइसक्रीम हो गई सिक्स, यानी कि खाती एक ही चीज़ है लेकिन धीरे धीरे पहुंच गई छः चीज़ें खाने पर वो आ गई। ठीक है, और आगे भी देख लेते हैं। The lady said, sorry, as the ice cream and coffee were over, जैसे ही आइसक्रीम और कॉफ़ी ख़त्म हुई, द हेड वेटर, जो मेन वेटर हो था उस रेस्टोरेंट का, appeared with a basket full of peaches, वो आया, पीचेज मीन्स आड़ू होते हैं, तो आड़ू की टोकरी लेकर के भी वो सामने आ गया। ठीक, अब चूँकि बहुत महंगा रेस्टोरेंट है तो आड़ू भी वहाँ के महंगे ही होंगे, तो आड़ू लेकर के वो आ गया। दे वर वेरी कॉस्टली, वे बहुत ही कॉस्टली आड़ू थे। The lady took one and said that she liked light things like peaches. उस महिला ने क्या किया कि उसने उनमें उस टोकरी में से एक आड़ू उठा लिया, ले लिया, एंड सेड और कहा, that she liked light things, उसे हल्की चीज़ें बहुत ही पसंद हैं, जैसे कि पीचेज मीन्स आड़ू, यानी उसने कहा आड़ू हल्का होता है इसलिए आड़ू मुझे बहुत ही पसंद है, आड़ू ऐसी हल्की चीज़ें मुझे पसंद है, राइट। आगे देखते हैं। The gluttony of the lady ended with the peach. उस महिला का जो पेटूपन था, ग्लटनी मीन्स पेटूपन, वो कब समाप्त हुआ? आड़ू पर जाकर के वो ख़त्म हुआ। कुल मिलाकर के उसने कहा था मैं एक ही चीज़ खाती हूँ एक बार में, उसने सात चीज़ें आड़ू को मिलाकर के उसने टोटल सात चीज़ें लंच में खाई। ठीक है, और आड़ू खाने के साथ उसका पेटूपन समाप्त हुआ जा कर के। A bill of 77 francs was brought before the author. लेखक के सामने 77 फ्रैंक्स का बिल लाया गया, यानी कि टोटल जो उसने जिस जो भी चीज़ें खाई सभी में मिला करके 77 फ्रैंक्स का बिल लेखक का बना। He was compelled to make the payment of the bill. लेखक कंपेल मीन्स विवश था, to make the payment of the bill, उस बिल का पेमेंट करने के लिए वो मजबूर था, उसे देना ही था जब उसने लंच करवाने के लिए लाया उस लेडी को। अब वो इतनी खबोर होगी, इतनी पेटू होगी कि वो बहुत कुछ खा लेगी, ये लेखक ने नहीं सोचा था, तो मजबूरी में उसको बिल देना ही था। He had now only three francs, अब उसके पास केवल तीन फ्रैंक्स बचे थे, यानी लेखक जो था उसकी पॉकेट में अस्सी फ्रैंक्स थे और सेवेंटी सेवन का बिल हो गया, उसके पास केवल थ्री फ्रैंक्स बचे। He gave them to the waiter as tip, उसने वो पैसे तीन फ्रैंक्स भी वेटर को दे दिए, क्योंकि वेटर ने एक टिप के रूप में, मतलब उसको बख्शीश के रूप में उसे उसने वेटर को दे दिए कि उसने इतनी मेहनत से उसको खाना परोसा था ला करके, तो टिप उसने उसको दे दी वेटर को तीन फ्रैंक्स की।
While coming out of the restaurant, restaurant से बाहर आते समय he was out of pocket, यानी लेखक बिल्कुल उसकी जेब खाली हो चुकी थी। आउट ऑफ पॉकेट में जेब को, जेब खाली होना, यानी उसकी जेब में एक भी पैसा नहीं बचा था। At the time of her departure, अपने विदाई के समय जब वो जा रही थी तब द लेडी सेड, उस महिला ने कहा, यानी जाते समय महिला ने फिर से लेखक के जले पर नमक छिड़क दिया और उसने कहा, फॉलो माय एग्जाम्पल, कि मेरी बात का, मेरे जैसा काम करना, मेरे एग्जाम्पल का पालन करना, एंड नेवर ईट, और कभी मत खाना, सॉरी नेवर ईट, कभी मत खाना। क्या नहीं खाना, आगे देखता हूँ। ओके, उसने कहा कभी मत खाना, क्या, more than anything for luncheon, lunch में एक से ज़्यादा चीज़ कभी मत खाना, यानी कि इतना कह, इतना खाने के बाद भी उसको शर्म नहीं आई। और जाते समय उसने लेखक को इस जो है नसीहत दे दी कि मेरे समान लंच में एक ही चीज़ खाना, ज़्यादा चीज़ें मत खाना। ठीक है। द ऑथर रिस्पॉन्डेड, लेखक ने उसका उत्तर दिया, that he would not take his dinner that night. लेखक ने कहा कि चलो कोई नहीं, आज, आज की रात अपना डिनर तो हम नहीं ही करेंगे। यानी लेखक इतना सदमे में आ गया, इतना उसे लगा कि सारा पैसा इसने मेरी मेरी पूरी पॉकेट खाली करवा दी। और देखा जाए तो लेखक की इंसल्ट होते होते तो बच गई। उसके पास टोटल एट्टी फ्रैंक्स थे, सेवेंटी सेवन का तो वो खाई गई थी। सपोज दैट वो और दो चार पाँच फ्रैंक का खा जाती तो लेखक कहाँ से बिल पे करता। तो उसने कहा कि चलो हम आज डिनर तो नहीं ही करेंगे। फॉर दिस, इस बात के लिए, the lady called him humorous, उस महिला ने उसे बड़ा मजाकिया कहा, तुम बड़े मजाकिया हो। When he met the lady in a theatre after twenty years, और सॉरी बीस वर्ष के बाद जब वो लेखक उस महिला से दोबारा से एक थिएटर में मिला, ठीक है, ही फाउंड, उसने पाया, that the lady had been penalised, कि लेडी जो है उसको, उसकी, उसे पेनाल्टी मिल चुकी थी, उसका उसे दंड मिल चुका था फॉर ओवर ईटिंग, बहुत ज़्यादा खाने के लिए, ठीक है, कि बहुत ज़्यादा खाने के बदले में उसको पनिशमेंट मिल चुका था। कैसा punishment? She had become very fat, वो बहुत ही मोटी हो गई थी। And the weight of her body was twenty one stone, और उसके बॉडी का जो वजन था वो इक्कीस किलो बढ़ गया था। ठीक है, तो लेखक को चलो इसी से संतुष्टि हो गई, ठीक है कोई नहीं, इसने हमारी पॉकेट उसने खाली करवाई थी और इसके पेटूपन ने इसको इतना मोटा बना दिया, तो इसी से लेखक ने संतुष्टि अपनी कर ली। ठीक है, तो ये भी आपका चैप्टर कंप्लीट है। Thank you.